नमस्कार, आज है 11 दिसंबर और यह है अमेरिका LIVE. सबसे पहले नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। राष्ट्रपति बराक ओबामा को ओस्लो में दिया गया नोबेल शांति पुरस्कार, कहा गांधी और मार्टिन लूथर किंग हैं उनके नायक। और पाकिस्तान में पाँच अमेरिकी नागरिक आतंकवाद से जुड़े होने के शक पर गिरफ्तार, जानेंगे अमेरिका को आंतरिक आतंकवाद से कितना है खतरा। वॉशिंगटन डीसी से मैं हूँ वॉइस ऑफ अमेरिका का मिश्र श्रीवास्तव। अब खबरें विस्तार से। अपने कार्यकाल के पहले ही वर्ष में बराक ओबामा को नोबेल शांति पुरस्कार मिला है। राष्ट्रपति ओबामा ने पिछले ही दिनों अफगानिस्तान में आतंकवादियों के खिलाफ युद्ध के लिए तीस हजार अतिरिक्त सैनिकों को भेजने का आदेश किया था। ऐसे में अमेरिका में कई जगह ये सवाल उठ रहा था कि नोबेल शांति के लिए क्या राष्ट्रपति ओबामा का चयन इस वक्त सही फैसला है या नहीं। नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में ओबामा ने ऐसे सवालों का खुलकर जवाब दिया और कहा कि हालाँकि गांधी और मार्टिन लूथर किंग उनके नायक रहे हैं, लेकिन कभी-कभी लड़ाई जरूरी होती है। तमाम विवादों के बीच ओस्लो में राष्ट्रपति बराक ओबामा ने नोबेल शांति पुरस्कार लिया और कहा कि नोबेल पुरस्कार से सम्मानित Martin Luther King, Nelson Mandela और स्वाइट्जर जैसी बड़ी हस्तियों के सामने उनकी उपलब्धियाँ बहुत कम हैं। ओबामा ने कहा कि गांधी का हिंसात्मक आंदोलन उनके आगे बढ़ने का मूलभूत सिद्धांत रहा है।
The nonviolence practiced by men like Gandhi and King may not have been practical or possible in every circumstance, but the love that they preached,
Gandhi और Martin Luther King द्वारा अपनाया गया अहिंसा का रास्ता हो सकता है हर परिस्थिति में व्यावहारिक या संभव न हो, लेकिन जिस प्रेम की बात उन्होंने कही थी और मानव विकास में उनका मूलभूत विश्वास था, वही हमेशा ऐसा प्रतीक होना चाहिए जो हमें आगे ले जाए।
their fundamental faith in human progress, that must always be.
Obama ने कहा कि उन्हें पता है कि बहुत से लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि मैं इस पुरस्कार का हकदार हूँ या नहीं।
But perhaps the most profound issue surrounding my receipt of this prize is the fact that I am Commander in Chief
मेरे पुरस्कार प्राप्त करने से उठे सवालों में सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि मैं ऐसे देश की सेना का प्रमुख commander हूँ जो दो युद्ध के बीच में है। एक युद्ध खत्म हो रहा है और दूसरा ऐसा है जिसे अमेरिका नहीं चाहता था और उसमें बयालीस देश और शामिल हैं, खुद को और दूसरे देशों को और हमलों से बचाने के लिए।
of the military of a nation in the midst of two
अफगानिस्तान में युद्ध का पक्ष लेते हुए ओबामा ने यह भी कहा कि अहिंसक आंदोलन से हिटलर की सेनाओं को रोका नहीं जा सकता था और बातचीत के जरिए अलकायदा के नेताओं को हथियार डालने के लिए राजी नहीं किया जा सकता। एक तरफ राष्ट्रपति ओबामा नॉर्वे में नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त कर रहे थे, तो दूसरी तरफ अमेरिका में उनके कमांडर्स कैपिटल हिल पर अफगानिस्तान में चल रहे युद्ध के लिए सैनिकों की संख्या में वृद्धि को सही निर्णय बता रहे थे।
And, and General McChrystal for, for what you do in your leadership.
Capitol Hill पर सुनवाई के दूसरे दौर में जनरल Stanley McChrystal ने फिर से राष्ट्रपति ओबामा के Afghanistan में तीस हजार
You're doing for our young men and women, um, not only serving in the military, but obviously in
Go through Pakistan are essential to our effectiveness there.
अतिरिक्त अमेरिकी सैनिकों को भेजने के फैसले को सही निर्णय बताया।
So what we work with is our strategic partnership.
उन्होंने ये भी कहा कि इस योजना से सफलता मिलेगी, जिससे अफगानी जनता भी सुरक्षित महसूस करेगी।
Congressman, I have not seen the specific list, but I'm additional forces will begin to deploy shortly.
अतिरिक्त सैनिकों को शीघ्र ही तैनात किया जाएगा और अगले वर्ष इस समय तक सुरक्षा के फायदे दर्शाने वाले उदाहरण भी दिखेंगे और ये स्पष्ट हो जाएगा कि आतंकवाद अपनी रफ्तार खो बैठा है।
And by this time next year, new security gains will be illuminated by specific indicators, and it will be clear to us that the insurgency has lost momentum.
2011 की गर्मियों तक Afghan लोगों को भी विश्वास हो जाएगा कि आतंकवाद अब वापस नहीं लौटेगा और उन्हें मौका मिलेगा अपनी सरकार पर भरोसा करने का।
And by the summer of 2011, it will be clear to the Afghan people that the insurgency will not win, giving them the chance to decide with their government.
अफगानिस्तान में अमेरिकी राजदूत कार्ल आइकनबेरी ने भी नई योजना का समर्थन करते हुए कहा कि सुरक्षा, शासन और विकास तीनों क्षेत्रों में सुधार जरूरी है।
Do they specifically include assessment for President Karzai?
उन्होंने खासतौर पर सरकार और शासन प्रणाली को बेहतर बनाने की बात की।
Congressman, uh, our, uh, at the national and at the subnational levels, our overarching goal is to encourage improved governance so that Afghans can see the benefit of supporting legitimate government and the insurgency loses support.
राष्ट्रीय और जिला स्तर पर हमारा लक्ष्य है प्रशासन को सुधारना। इससे अफगानी जनता सरकार को समर्थन देने का लाभ देखेगी और आतंकवाद के लिए जनता का समर्थन खत्म हो जाएगा।
उधर अफगानिस्तान की यात्रा के दौरान अमेरिकी रक्षा मंत्री रॉबर्ट गेट्स ने अफगानी सैन्य कमांडरों को आश्वस्त किया था कि अमेरिका लंबे समय तक अफगानिस्तान का सहयोगी बना रहेगा।
As General
Sonali Sen, Voice of America.
आतंकवादी गतिविधियों में शामिल होने के शक पर पाकिस्तानी पुलिस द्वारा गिरफ्तार पाँच अमेरिकी युवकों की खबर ने अमेरिका में खलबली मचा दी है। हालाँकि इस बारे में पूरी जानकारी अभी सामने नहीं आई है, लेकिन अमेरिकी धरती पर उभरते आतंकवाद के इस नए रूप को काफी गंभीरता से देखा जा रहा है।
पाकिस्तान में आतंकवादी मंसूबे रखने के शक पर पकड़े गए पाँच युवक 18 से 25 साल की उम्र के हैं और पाँचों अमेरिकी नागरिक हैं। पाकिस्तानी पुलिस के अनुसार पाँचों जिहाद के लिए आतंकवादी संगठन में शामिल होने पाकिस्तान आए थे। इमाम जोहरी वॉशिंगटन डीसी इलाके में मुख्य इमाम हैं और इस केस को अधिकारियों तक पहुँचाने में इनकी भूमिका रही है। इनका कहना है कि इन युवकों को देखकर उनके इरादों के बारे में पता चल पाना नामुमकिन था।
Outwardly, they appear to be engaged.
बाहर से तो वो सामाजिक कार्य में शामिल थे, जैसे कि एफबीआई की फोटो में देखा जा सकता है। वो चुनाव के दौरान वोटर्स को रजिस्टर कराने में भी जुटे थे। पकड़े गए पाँचों युवकों में से दो पाकिस्तानी मूल के हैं, एक मिस्र का, एक एरित्रियाई मूल का तो एक यमनी मूल का है। अमेरिका के अंदर पनप रहे आतंकवाद के खतरे को अमेरिका में विशेषज्ञ गंभीर समस्या मान रहे हैं।
You know, terrorist networks work together across.
आतंकवादी संगठन सीमाओं को नहीं मानते, वो पूरी दुनिया में काम करते हैं। तो हमें ये समझना होगा कि हमें घरेलू आतंकवाद से खतरा तो है ही, साथ ही अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद का खतरा भी है और इन दोनों को रोकने के लिए हमें कदम उठाने चाहिए।
ये भी माना जा रहा है कि इससे मुकाबला करने के लिए अमेरिकी नागरिकों की सजगता ही सबसे असरदार उपाय है।
Their families.
उनके परिवार वालों ने सही काम किया। उन्होंने युवकों के गुम होने के बारे में एक दूसरे से संपर्क किया। उन्होंने मस्जिद से संपर्क किया। मस्जिद ने एक अमेरिकी मुस्लिम संस्था से, संस्था ने वकील से और सबने मिलकर एफबीआई से संपर्क किया और बताया कि हमारे पाँच लड़के गुम हो गए हैं। अमेरिकी खुफिया एजेंसी एफबीआई के अधिकारी अब पाकिस्तानी अधिकारियों के साथ इन युवकों की पूछताछ कर रहे हैं। इमरान सिद्दीकी के साथ Anshuman Apte, Voice of America.
America live आप हमारी वेबसाइट www.voasamachar.com पर भी देख सकते हैं। अमेरिका LIVE के बारे में अपनी राय हमें America live at V O A news dot com पर भेजना ना भूलें। अमेरिका की बड़ी खबरों के साथ सोमवार को फिर मिलेंगे। नमस्कार।